मैं आप सूधिय है और आप देख रहा है बॉलिवूड क्रेजी साच बात करने वाला हूँ मैं चौन्दी गड़ करे आशिकी फिल्म के सेकेंड डेके बॉक्स ओफिस प्रडिक्शन के बारे विज्या दोस्तों फोर्स्ट ये फिल्म ने जो अल्ली एस्टिमेट्स के हिसाब स सबाव तीन करोड का क्लेक्शन किया है तो से तिन करोड का है प्रेक्शन था और क्लेक्शन लगभग उसी रेंच में नज़र आ रहा है वर्ड अफ मौथ इस फिल्म का मिग्स है पॉसिटीव भी है थोड़ा नेगेटिव भी है और जाथ इस फिल्म को एक एवरेश टैग दिया गया है और यह फिल्म मैंने भी देखी और फिल्म में मुझे भी यही लगा कि स्टोरी बहुत अच्छी होने कि बावजूद उसका जो एक्जेक्यूशन है उसका जो प्रेजेंटेशन है यानि इस तरह से पेश किया गया स्टोरी वह उतना इंपक्ट नहीं छोड़त लेकिन बहुत इन आके बदाबल जाएगी और यह सिटी ओडियंस की फिल्म जिसम ने कहा यह चोड़ी शोड़ी शेरो वाली फिल्म नहीं है अब यहाँ पर बात करते हैं सेकेंडे के बॉक्स प्रेश्चिन के बारे में दे वर्ड़ उप मौथ विल प्ले की डोल ऑन सेटर 500-plus screens मेले हैं इंडिया में and 500 screens overseas market में that means overall a total this film has got 3000 screens across the world but still the collections will not be as we were we are expecting and there could be many reasons for that अब यहाँ पर दूसरी नगर यह फिल्म 25-3.5 करोड तक का collections करने में कामयाब होती है तो सीरी से बात है इसका collections total जो जाएगा दो दिन बात 6-6.5 करोड जाएगा और अगर यह फिल्म यहाँ से क्योंकि इस फिल्म के पास सिर्फ और सिर्फ 6 दिन है 6 भी दिन ने 5 दिन है क् वो सबकी बैंड बजाने वाली है उसके बाद 17 तारीक को रिलीज होने वाली है पुष्पा फर्स पार्ट वो भी सबकी बैंड बजाने वाली तो इन दो बड़ी फिल्मों के सामने चंदीगण करे आशिकी का जो आशिकी है आशिकी का भूत है वो तुर जाएगा ऐसा और लेगा